हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम एक नए स्ट्रक्चर के बारे में बात करेंगे जो है have had. वैसे तो हम सबको Have के बारे में भी पता है और हैड के बारे में भी पता है, बट हमको कन्फ्यूज़न वहाँ पे होती है जब हम have had के बारे में बात करते हैं। तो अपना कन्फ्यूज़न दूर करने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। इसको हम अपने sentences में दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं, एक तो एज ए मेन वर्ब और दूसरा पोजीशन दिखाने के लिए। अगर हमको बोलना हो कि मैंने खाना खा लिया है तो इसका इंग्लिश होगा I have eaten food और I have taken food. ये सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में है, इसीलिए आप देख सकते हैं Have के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म जो कि ईटन है उसका यूज़ हुआ है। इस सेंटेंस को हम I have eaten food ना लिख के हम I have had food भी लिख सकते हैं। जैसे कि हमको पता है कि प्रेजेंट परफेक्ट में हमको Have के साथ वर्ब के थर्ड फॉर्म का यूज़ करना है, तो उसी तरह हमको यहाँ पे इस सेकेंड सेंटेंस में I have के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म जो कि हैड है उसका यूज़ करना है। हर वर्ब का तीन ठो फॉर्म होता है, जैसे कि ईट का ईट एट ईटन, उसी तरह Have का have had had. तो आप देख सकते हैं ये सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में है और यहाँ पे ये जो पहला वाला जो Have है ये हेल्पिंग वर्ब की तरह काम कर रहा है और सेकंड वाला जो Have है वो as a main verb use हुआ है। और हम जानते हैं ये सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट में है, इसीलिए यहाँ पे उसका थर्ड फॉर्म का यूज़ हुआ है जो कि हैड है उसका यूज़ हमने किया है। अगर हमको बोलना हो कि मेरी उससे बातचीत हुई है तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं I have made a conversation with him. तो यहाँ पे ये जो मेड है ये मेन वर्ब है और ये मेक का थर्ड फॉर्म है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं I have had a conversation with him. तो यहाँ पे ये जो हैड है हमने इसको मेक के बदले यूज़ किया है। हम Have को टेकन के बदले भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमको बोलना हो कि मैंने नहा लिया है तो हम यूजुअली ऐसे बोलते हैं I have taken a bath, but हमको इसको ऐसे ना बोल के ऐसे भी बोल सकते हैं I have had a bath. I have had a tea, मैंने चाय पी ली है। I have had a fun at the party, मैंने पार्टी में बहुत मज़े किए हैं। I have had a fight with him, मेरा उसके साथ झगड़ा हो गया है। तो इस तरह हम Have का use as a main verb sentences में कर सकते हैं। ये तो हो गया इसका पहला use as a main verb. आइए चलिए देखते हैं इसका दूसरा यूज़। अगर हमको बोलना हो कि मेरे पास एक कार है तो इसका इंग्लिश होगा I have a car. But अगर हमको बोलना हो कि मेरे पास पाँच सालों से कार है तो इसका इंग्लिश क्या होगा? I have been having a car for five years. ये गलत है। हालांकि ये सेंटेंस प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है, बट इसका इंग्लिश गलत है, क्योंकि हम पोजीशन दिखाने के टाइम में Have के साथ आईएनजी का यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसको हमको बोलना होगा I have had a car for five years. अगर आप ऐसे बोलें कि I am having a laptop और I am having a pen, I am having a brother, तो ये सब भी गलत है क्योंकि ये सब यहाँ पे पोजीशन दिखा रहा है। आप ऐसे बोल सकते हैं I am having my dinner और I am having breakfast, तो ये सब बोल सकते हैं क्योंकि यहाँ पे ये मेन वर्ब की तरह यूज़ हुआ है।
तो हम पोजीशन दिखाने के टाइम में Have के साथ आईएनजी का यूज़ नहीं कर सकते हैं, बट हम इसको जब as a main verb use करते हैं तब हम इसके साथ आईएनजी का यूज़ कर सकते हैं। For example, I have had a cold for two weeks. मुझे दो हफ्तों से सर्दी हो रखी है। तो ये सेंटेंस एक प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस है क्योंकि ये काम पास्ट में चालू हुआ है और अभी प्रेजेंट तक चल रहा है, तो ये काम अभी कंटिन्यू चल रहा है। यहाँ पे हम एक कंटिन्यूटी हम देख सकते हैं। इसका और एक एग्जाम्पल है, they have had a lot of work this week. उनके पास इस हफ्ते बहुत सारे काम हैं। She has had this disease for a long time. बहुत दिनों से उसको ये बीमारी हो रखी है। तो आप देख सकते हैं हम जब have had या हैज़ हैड का यूज़ कर रहे हैं तब हम वहाँ पे एक टाइम पीरियड का शो कर रहे हैं। इसका मतलब हम ये दिखाना चाहते हैं कि ये काम पास्ट में शुरू हुआ है और अभी प्रेजेंट तक चल रहा है। तो आज के वीडियो में हमने देखा कि हम Have का यूज़ दो तरीके से कर सकते हैं, एक है एज ए मेन वर्ब और दूसरा है पोजीशन दिखाने के टाइम में। जब हम इसको as a main verb use करते हैं तब हम इसके साथ आईएनजी का यूज़ करते हैं, बट पोजीशन दिखाने के टाइम में हम इसके साथ आईएनजी का यूज़ नहीं कर सकते हैं। जैसे कि अगर हमको बोलना हो I am having a conversation with him या फिर I am having a dinner, तो ये सब sentences सही है, बट पोजीशन दिखाने के टाइम में हमको खाली इसका थर्ड फॉर्म जो कि हैड है उसका यूज़ करना है और सेंटेंस के एंड में हमको एक टाइम पीरियड शो करना होता है। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और कुछ नया सीखने को मिला होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई टॉपिक के साथ।